एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए इसे क्रिस्टल्स नेचर से प्रकृती से हमें बहुत आसानी से मिलते हैं उसमें से जैसे होगे क्लियर क्वार्ड्स या रोस क्वार्ड्स या एमेथिस्ट बोलो या एवेंचुराइन हैं ऐसे कई सारे सैक्डो क्रिस्टल्स हैं और इनका रिलेशन हमारे शरीर के साथ हमारे जीवन के साथ डेरेक्ली है जैसे के आपने सुना होगा या पढ़ा होगा स्कूल टाइम में या कॉलेज टाइम में क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर्स होते हैं वैसे ही हमारे शरीर के अंदर भी कार्बन और क्रिस्टल्स होते हैं आजकल की जो लाइफ स्टाइल है उसमें हमारे शरीर में कार्बन बहुत जादा मात्रा में बढ़ गई है या बढ़ती जा रही है वो इसलिए क्योंकि हम जंक फूट्स खाते हैं जादा रेडियेशन में रहते हैं और पॉल्यूशन है हर जगार तो हर तरीके की पॉल्यूश करते हैं और अपने बॉड़ी को डिटॉक्सिफाई करते ही रहते हैं उनके शरीर में क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर बनना शुरू हो जाता है और जब क्रिस्टलाइजेशन की तरफ हम बढ़ते हैं हमारी जो इंफाइनाइट केपेबलीटीज है पोटेंशियल है या इनर स् है और हमारा माइंड भी वो सारे जो इंफाइनाइट पोटेंशियल है इसको माइंड पावर भी बोलते हैं उसको टैप करना शुरू करता है तो जो काम एक इनसान के लिए बहुत मुश्किल होता है और जो क्रिस्टलाइजेशन की तरफ बढ़ते हैं अच्छी क्रिस्टला में एक प्रॉस्परिटी की तरफ भी ले जाते हैं प्रॉस्परिटी का मतलब हो गया कि हेल्थ, वेल्थ, सक्सेस, अबंडेंस सभे कुछ उसमें आ जाता है ओवरॉल प्रॉस्परिटी करें जोतिश दुनिया